हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल टेक्नो नवलगड में मैं हूँ विजय और हाजिर हूँ एक और नई इंफोर्मेटिव वीडियो के साथ दोस्तों जैसा कि हम सभी जानते हैं कि अब आप घर बेटे ही पोस्ट आपिस में खाता खोल सकते हैं अपने मोबाइल से केवल पांच मिनट के अंदर खाता खोलने के लिए आपको पॉस्ट आपिस की अप्लिकेशन इंडिया पॉस्ट पेविन बैंक नेट बैंकिंग को डावलोड करना होता है जो कि सभी अंडुरी यूजर्स के लिए प्लेय स्टोर पर अवेलेबल खाता कैसे खोलते हैं उस पर एक पूरी वीडियो बनाई है मैंने आप उस वीडियो को देखकर इंडिया पॉस्ट पेविन बैंक में खाता खोल सकते हैं लिंक आई बटन में और डेस्क्रिप्शन में देखने के लिए आपको मिल जाएगा चेक आउट करें एक सरकारी बैं का एरियर आपको दिखाई दे रहा होगा दोस्तों इसका कारण यह है कि आपने अपने अकाउंट की फुल के वाइसी नहीं करवाई है इसलिए आप उन पैसों को किसी भी दूसरे बैंक में ट्रांसफर नहीं कर पा रहे हैं मगर दोस्तों मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊ हैं तो सबसे पहले उसे सस्क्राइब करें और जलती से 1000 सस्क्राइबर पूरे करने में हमारी मदद करें और साथ ही घंटा दबा कर ओल पर सेट कर ले जिससे हमारा दोरा अपलोड की जाने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेंगी तो फ्रेंड सबसे पहल इसलिए मैं भी इन पैसों को निकालने में असमर्थ हूँ यानि कि जब भी मैं इन पैसे को दूसरी बेंक में ट्रांसफर करता हूँ तो ट्रांजेक्शन फैल्ड का एरर आ जाता है मगर दोस्तो मैं इन पैसों को आपके सामने ही लाइप प्रूप के साथ निकाल के दिखाऊँगा दोस्तो इन पैसों को निकालने के लिए मैं सिंपली इंडिया पोस्ट पेरें बेंक दौरा प्रूइड किये गए रुपे डेबिट कार्ड का यूज़ करने वाला हूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं रुपे डेबिट का ओप्शन हमारे सामने आए गया है तो हम सिंपली इसको पर क्लिक करते हैं आप देख सकते हैं यह एक वर्चूल डेबिट कार्ड है यानि कि यह एक इलेक्ट्रोनिक कार्ड है आप इसे फिजिकल अभी नहीं ले सकते हैं अब आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरे ITP bank की debit card की detail यहाँ show होने लगी है view card detail की उपर click करके आप इस card की detail को देख सकते हैं जैसे कि month, year, 7 में सी भी नंबर भी जान सकते हैं और यहीं से आप अपने card को manage भी कर सकते हैं और block भी कर सकते हैं इस card को लेने के लिए आपको 25 रुपए का सुलक देना होता है तो फ्रेंट जैसा कि आप देख पा रहे होंगे मेरे debit card की उपर लिखा हुआ है active debit card तो इसी debit card की साहता से मैं उस 10 रुपए 33 पैसे को निकालने वाला हूँ पैसे निकालने के लिए मैं जिस UPI payment application का यूज़ करने वाला हूँ उसका नाम है phone pay इससे पहले मैंने paytm के उपर भी एक वीडियो बनाई है आप i button के उपर क्लिक करके देख सकते हैं साथ मैं मैंने उसका link भी description में दे दिया है या फिर आप end screen पे भी देख सकते हैं तो friends मैंने अपना phone pay application को open कर लिया है और आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे check bank balance इसके उपर आपको simply click कर देना है click करने के बाद मैं आप देख सकते है phone pay wallet phone pay wallet में में मेरा आप balance देख सकते हैं 8 रुपे हैं यहीं पर आपको एक option दिखाई दे रहा होगा top up wallet यहाँ पे हमें simply अपने amount को enter कर देना है तो मैं simply यहाँ पे 10 रुपे enter कर देता हूँ और proceed to top up पे click कर देते हैं click करने के बाद मैं आपके सामने payment window open हो जाएगी यहाँ पे आप देख सकते हैं payment के लिए UPI debit card और credit card का use कर सकते हैं तो मैं simply India Post Payment Bank दोरा दिये गए debit card का use करने वाला हूँ तो यहाँ पे आपको उस India Post Payment Bank की card की detail को fill कर देना है चलिए मैं इसे फटा-फट fill कर देता हूँ enter your card number में आपको आपके card का number भर देना है साथ में month, year और साथ में CVV नंबर भी आपको यहाँ पे डाल देना है डालने के बाद में आपको Top Up Wallet पे क्लिक कर देना है तो चलिए मैं इसे enter कर देता हूँ तो friends मैंने अपने India Post Payment Bank के debit card की सारी detail को यहाँ पे fill कर दिया है और आपके इंडिया Post Payment Bank में लिंक हुए phone number पे OTP मिलेगा उस OTP को आपको यहाँ पे enter कर देना है और submit पे क्लिक कर देना है तो friends जैसा कि आप देख सकते हैं यानि कि हमने इंडिया Post Payment Bank से 10 रुपे को निकाल लिया है वो भी debit card की साहता से और बिना KYC के जल्दी से चेक कर लेते हैं अपने phone pay wallet के balance को तो friends जैसा कि आप देख सकते हैं पहले हमारे phone pay wallet में था 8 रुपे जो कि अब हो चुके हैं 18 रुपे यानि कि हमने 10 रुपे को इंडिया Post Payment Bank से निकाल लिया है वो भी बिना KYC के और अब हम चलते हैं इंडिया Post Payment Bank में देखते हैं कि वहाँ से हमारे 10 रुपे डिडेक्ट हुए हैं या नहीं हमारे अकाउंट में 10 रुपे 33 पैसे थे जो कि अब 33 पैसे बचे हैं यानि कि हमने अपने IPP Bank अकाउंट से फोन पै वालेट में 10 रुपे को ट्रांसफर कर दिया है वो भी रुपे डेविट कार्ड की साहता से यही प्रोसेस आप Paytm Wallet के साथ भी कर सकते हैं अब उन निकाले हुए पैसे को आप काम में ले सकते हैं चाहे तो रिचार्ज कर सकते हैं या फिर आप अपने दूसरी बैंक अकाउंट में ट्रांसफर भी कर सकते हैं फोन पै वालेट की साहता से या फिर पेटियम वालेट की साहता से तो फ्रेंड्स यह थी आज की वीडियो इसके अंदर हमने देखा कि आप बिना KYC के इंडिया पोस्ट पैमेंट बैंक से पैसे को निकाल सकते हैं वो भी UPI अप्लिकेशन की साहता से जैसे कि दोस्तों अगर आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आती है तो प्लीज वीडियो पर एक लाइक जरूर कर दीजेगा और साथ में अगर कोई भी समस्या आती है तो कमेंट बॉक्स में आप हमें कमेंट कर सकते हैं साथ ही हमारे टेक्न नोलगर चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी मत भूलियेगा और हाँ हमारे एक हजार सस्क्राइबर को जल्दी से जल्दी कम्प्लीट कराने में हमारी हेल्प करें अच्छ में घंटा दबा कर ओल पर सेट कर लिजेगा ताकि जब भी हम नई वीडियो को अपलोड करें तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए